Welcome students, आज हम लोग यहाँ पे Properties of Parallelogram chapter के Theorem 16 प्रूफ करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले देखिए कि इस थ्योरम में क्या बोला गया है। Proof that if the opposite sides of a quadrilateral are equal then the quadrilateral is a parallelogram. हम लोग पिछले दिन जो दो थ्योरम किए थे वहाँ पे हम लोग देखे थे कि Parallelogram का कुछ प्रॉपर्टीज देखे थे। यहाँ पे क्या बोला गया है कि एक क्वाड्रिलेटरल है, ठीक है, क्वाड्रिलेटरल मतलब जिसका चार साइड्स होता है, उसका ऑपोजिट साइड्स इक्वल है। Proof that if the opposite sides of a quadrilateral are equal, मतलब एक क्वाड्रिलेटरल का अगर ऑपोजिट साइड्स इक्वल होता है then the quadrilateral is a parallelogram, ये हमको दिखाना है। तो Parallelogram होने का हमको हमारा फर्स्ट क्राइटेरिया क्या है, कोई भी Parallelogram का जो ऑपोजिट साइड्स होता है वो पैरेलल होता है एंड इक्वल होता है, ठीक है। तो इक्वल तो यहाँ पे दे ही दिया है, देखो ऑपोजिट साइड्स इक्वल है, मतलब ये साइड्स एंड ये sides opposite sides are equal. तो हमको क्या दिखाना है कि ये दो साइड्स पैरेलल है, ठीक है। तो पैरेलल दिखाने का एक रूल्स है कि हम तुम लोगों को बताए थे कि ऑल्टरनेट एंगल, अगर दो लाइन पैरेलल है तो उसको अगर कोई लाइन ऐसे इंटरसेक्ट करता है, ठीक है, कोई भी लाइन ऐसे अगर उसको बाइसेक्ट करता है तो यहाँ पे ये जो लाइन पैरेलल है उसके साथ ये जो दो एंगल बनाता है, इस दो एंगल क्या है, इक्वल होता है, ठीक है। अगर ये एंगल ए है, ये एंगल बी है, तो angle A equals to angle B, इसको क्या बोले जाते हैं, ऑल्टरनेट एंगल। ये मैंने पिछले दिन तुम लोगों ने ये किए थे। तो यहाँ पे हमको दिखाना है कि ये दो लाइन पैरेलल है, ठीक है। तो पैरेलल दिखाने के लिए हम लोग क्या दिखाएँगे कि अगर हम लोगों को कोई ऑल्टरनेट एंगल मिल जाए, मतलब कोई अगर इस तरीके से कोई एंगल मिल जाए कि ये दो इक्वल है, तब जाके हम लोग बोल पाएँगे कि ये दो लाइन पैरेलल है। तो उसी हिसाब से ये थ्योरम हम प्रूफ करेंगे। तो पहले देख ले कि क्या है, सपोज इसका हम नाम दे दें ए बी सी डी, ये है क्वाड्रिलेटरल। तो पहले हम लोग लिखेंगे गिवन। तो गिवन क्या लिखोगे, गिवन है, क्या गिवन है, A B C D quadrilateral है, तो लिखो गिवन है A B C D quadrilateral, एक गिवन है। फिर क्या गिवन है, ऑपोजिट साइड्स आर इक्वल। तो ऑपोजिट साइड्स इक्वल मतलब A D equals to B C. ये क्या क्या है, तीन पॉइंट, जो जो पॉइंट दिया है लिख लो। तो A D equals to B C ये गिवन है, ठीक है। और क्या गिवन है, ये इक्वल है और ये भी इक्वल है ऑपोजिट साइड्स, तो A B equals to D C. तो ये तीन हमारा गिवन है, ठीक है। तो हमको क्या प्रूफ करना है, क्वाड्रिलेटरल इज ए Parallelogram, ठीक है, ये गिवन है। तो हम लोग क्या प्रूफ करेंगे, प्रूफ करना है A B C D is a Parallelogram, इसको प्रूफ करना है, ठीक है। तो इसको प्रूफ करने के लिए हम लोगों ने क्या किया, ये लाइन ज्वाइन किए, मतलब ये डायगोनल ज्वाइन किए। तो कंस्ट्रक्शन हम लोग क्या किए, कंस्ट्रक्शन मतलब इसको प्रूफ करने के लिए हम लोगों को जो करना पड़ता है। तो कंस्ट्रक्शन क्या हुआ, कंस्ट्रक्शन किए कि join B D as diagonal, ये हम लोगों ने कंस्ट्रक्शन कर दी, ठीक है। तो हर Theorem का हम लोगों को ये पार्ट लिखना है कि ये है टू प्रूफ, ये प्रूफ करना है, गिवन ये है टू प्रूफ, मतलब ये प्रूफ करना है और ये कंस्ट्रक्शन है। अब हम लोग इसको प्रूफ करेंगे, ठीक है। प्रूफ क्या प्रूफ करेंगे, देखो ये दो ट्रायंगल ए बी डी, मतलब ये वाला triangle and B C D, ये दो ट्रायंगल लेके हम लोग काम करते हैं, ठीक है। तो क्या लिखेंगे, from triangle A B D and triangle B C D. तो ये दो ट्रायंगल से हम लोगों को क्या मिलेगा, देखो A D B C equal है, ये गिवन में है, तो एक पॉइंट मिलेगा A D equals to B C given point one, ठीक है। फिर दूसरा क्या आया, A B equals to D C, ये भी तो है हमारा गिवन में, A B equals to D C, तो दूसरा पॉइंट आया A B equals to D C, तो ये भी हमारा गिवन में आया, दो पॉइंट। थर्ड पॉइंट क्या हुआ, तो थर्ड पॉइंट तो बी डी कॉमन लाइन है, तो थर्ड पॉइंट होगा B D is common side. तो हो गया तीन साइड, तो ये दो ट्रायंगल में तीन साइड इक्वल हो गया। Therefore we can say triangle A B D congruent triangle B C D. तो कंग्रुएंसी का क्या लॉ होल्ड करता है, देखो तीन साइड्स इक्वल है, मतलब एस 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 एक्सियम्स, ऑफ कंग्रुएंसी, ठीक है। तो इस कंग्रुएंसी में ये प्रूव हो गया। अब है हमारा कि ये तो प्रूव हो गया, अब क्या करेंगे देखो, तो ये तो कंग्रुएंट है तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि ए डी बी मतलब ये वाला एंगल, सी बी डी ये दो एंगल इक्वल है। किस हिसाब से? ये दो एंगल है हम लोगों के सिमिलर एंगल, मतलब ये दो सिमिलर ट्रायंगल है तो कंग्रुएंसी के लॉ के हिसाब से, क्योंकि जैसे कि ये दो एंगल कंग्रुएंट है तो ये साइड्स अगर सेम है तो एंगल भी तो सेम होगा ना। तो देयरफॉर एंगल, क्या एंगल आएगा, ए डी बी, ठीक है। मैं यहाँ पे एक छोटा करके ये लिख ड्रॉ कर देती हूँ तो फिर समझ में आएगा तुम लोगों को। देखो ए बी सी डी ये है यहाँ पे साइड्स। अब हम जाएँगे, देखो ए डी बी मतलब ये वाला, तो फिर angle A D B equals to angle C B D, ये दो एंगल सी बी डी क्या बोलेंगे, कंग्रुएंट एंगल। क्यों? क्योंकि जैसे कि ये दो ट्रायंगल इक्वल है तो ये दो एंगल भी इक्वल है कंग्रुएंसी के हिसाब से, तो ये दो एंगल इक्वल है, इसके एंगल इक्वल है और इसके साथ ये एंगल इक्वल है, ठीक है। अब देखो ये दो एंगल जो इक्वल है, आप ध्यान से देखो ये जो दो एंगल इक्वल है तो ये लाइन बी डी ये एंगल बना रहा है किसके साथ, ए डी के साथ, और ये बना रहा है बी सी के साथ, ठीक है। तो ऑल्टरनेट एंगल में हम लोग क्या जानते हैं कि अगर ये दो एंगल इक्वल है तो जो लाइन ये दो एंगल को बनाता है जिस दो लाइन से, वो दो लाइन पैरेलल होता है, ठीक है। तो जैसे कि ये दो एंगल इक्वल है कि A D B and C B D, and ये दो एंगल किससे बन रहा है कि A B D intersect A D and B C, इससे बन रहा है, ठीक है। तो फिर तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, ये इक्वल है and S B D intersect AD and BC. तो BD लाइन ये दो एंगल को इंटरसेक्ट कर रहा है, तो देयरफॉर ADB मतलब ये जो दो एंगल इक्वल है, इस दो एंगल को हम लोग क्या बोल सकते हैं, ऑल्टरनेट एंगल। तुम लोग पिछले दिन ही ऑल्टरनेट एंगल दिखाए थे कि ऑल्टरनेट एंगल क्या होता है कि दो लाइन अगर पैरेलल होता है उसको को, कोई लाइन ऐसे इंटरसेक्ट करने से जो दो एंगल मिलता है वो ऑल्टरनेट एंगल है। तो यहाँ पे रिवर्स हो रहा है, रिवर्स हो रहा है मतलब ये दो एंगल इक्वल है और ये लाइन इस दो एंगल में इंटरसेक्ट कर रहा है, तो क्या होगा, देयरफॉर हम लोग बोल सकते हैं A D parallel to B C. हम लोग अब तक पैरेलल होने से ऑल्टरनेट एंगल लिखते थे, यहाँ पे ऑल्टरनेट एंगल प्रूव हुआ तो हम लोग क्या लिख पाएँगे कि ये दो लाइन पैरेलल है, ठीक है। सिमिलरली, सिमिलरली देखो ये दो एंगल इधर A B D and C D B, ये दो एंगल, ये दो एंगल किससे बन रहा है, D C and A B इस दो लाइन से बन रहा है, और किसके लिए बन रहा है, बी डी इंटरसेक्ट कर रहा है ये दो लाइन को, उसलिए बन रहा है, तो ये भी ऑल्टरनेट एंगल हुआ। सिमिलरली हम लोग क्या बोल पाएँगे कि A B D equals to C D B, मतलब ये वाला और ये वाला इज ऑल्टरनेट एंगल। तो अगर ये दो ऑल्टरनेट एंगल हुआ तो फिर हम लोग क्या बोल पाएँगे कि A B parallel to C D. तो यहाँ पे देखो ऑपोजिट साइड्स इक्वल है, ये तो गिवन था, ठीक है। तो हम लोग क्या प्रूफ किए कि from 1 and 2 it is proof that opposite sides are parallel. Therefore from 1 and 2 it is proved that opposite sides are parallel. ठीक है, तो पैरेलल हो गया, इक्वल टू दिया गिवन है, therefore A B C D is a parallelogram.
ठीक है, तो यहाँ पे हम लोगों को क्या दिया गया कि एक ट्रायंगल का ऑपोजिट साइड्स है इक्वल, तो उसको हमको क्या दिखाना है, पैरेलल दिखाना है। तो पैरेलल दिखाने के लिए क्या किए, यहाँ पे एक बात दिमाग में रखना, कोई भी क्वाड्रिलेटरल को जब हम लोगों को Parallelogram को दिखाना होता है कि मोस्ट ऑफ द केस कि ये दो ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट दिखाना है। कॉन्ग्रुएंट दिखाने के बाद ये जो ऑल्टरनेट एंगल दिखाओगे, ऑल्टरनेट एंगल दिखा के पैरेलल साइड्स प्रूफ कर दोगे। ठीक है, तो ये ऑल्टरनेट, ये Parallelogram प्रूव हो जाएगा। ठीक है।